दोस्तों बात करने वाले हैं Railway RRB ALP का। अगर आपने फॉर्म फिल किया हुआ है असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी जो आई थी, तो उसका अगर आप फॉर्म फिल किए थे तो उसमें अगर आपको लग रहा है कि कुछ भी गलती हो गया तो उससे आप कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं, कैसे आप एडिट कर सकते हैं, क्योंकि Railway रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा जो है मॉडिफिकेशन एडिट करने का जो लिंक जारी कर दिया गया है। मैं आपको जो है बताऊंगा भी किस प्रकार से आपको एडिट करना है, लॉग इन करके प्रॉपर एक दिखाऊंगा भी कि क्या क्या चीजों को आप एडिट कर सकते हैं, क्या क्या चीजों को आप एडिट नहीं कर सकते हैं। तो चीजों को हम समझेंगे। बहुत सारे लोगों का ये भी क्वेश्चन है कि आप अपना नाम में, डेट ऑफ बर्थ में, फादर्स नेम में, मदर्स नेम में सुधार कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा क्या हम जोन को भी चेंज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए कोई बंदा जो है जोन डाल दिया है मुंबई और वो चाह रहा है दूसरा जोन जोन में फॉर्म भरना, तो क्या हम वो बदलाव कर सकते हैं नहीं कर सकते। प्रॉपर जानकारी हम आपको जो है इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए ताकि आपको सारी इंफॉर्मेशन जो है समझ में आ सके कि एएलपी का फॉर्म जो है कैसे आपको सुधार करनी है। पहले आपको इंपोर्टेंट डेट को बताते हैं कि कब तक आप सुधार कर सकते हैं। देखिए सुधार करने के लिए आपको ढाई सौ रुपया का जो है नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फी देना होगा। इसके अलावा आपको यहाँ पे बताया गया कि अगर आप जो है कम्युनिटी वगैरह भी मॉडिफाई करते हैं, जैसे जाति एससी एसटी से अगर आप जनरल की तरफ जाते हैं, अगर आपने गलती से एससी एसटी चूज कर लिया, आप थे जनरल, तो जनरल का एप्लीकेशन फी का जो डिफरेंस फी होगा वो आपको यहाँ पे देना होगा। इसके बाद से आपको बताया गया कि आप 20 फरवरी से लेकर 29 फरवरी 2024 तक कुछ भी आप सुधार करना चाहते हैं तो सुधार कर सकते हैं। और यहाँ लिखा हुआ है कि आप जितना बार चाहे उतना बार सुधार कर सकते हैं। मान लीजिए आपने एक बार सुधार किया, ढाई सौ रुपए का एप्लीकेशन फी जमा कर दिया, फिर आपने देखा कि नहीं कुछ एक और चीज बाकी रह गया, मैं गलती जो है यहाँ पे कर दिया हूं, तो आप दोबारा से लॉग इन करके सुधार कर सकते हैं। यानी मल्टीपल टाइम्स जो है यहाँ पे सुधार को कर सकते हैं, यहाँ पे कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला। तो टेन डेज का आपको जो है करेक्शन के लिए फॉर्म जो है ओपन कर दिया गया। अगर आप सुधार करना चाहते हैं तो सुधार कर सकते हैं। अब बात आती है कि आप क्या क्या सुधार कर सकते हैं, क्या क्या सुधार नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स हम आपको जो है ना एक लॉगिन करके ही बता देते हैं कि आप क्या क्या सुधार कर सकते हैं, क्या क्या सुधार नहीं कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, ऑलरेडी अब अकाउंट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस या मोबाइल नंबर, पासवर्ड जो आपने बनाया था वो पासवर्ड, कैप्चा कोड भर के लॉगिन करेंगे। लॉगिन करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देखेंगे तो व्यू एंड मॉडिफाई एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे मॉडिफाई करने का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको लिखेगा कि you can modify your application particulars, मतलब आप जो भी पार्टिकुलर्स मॉडिफाई करना चाहते हैं आप मॉडिफाई कर सकते हैं। एक्सेप्ट लिखा गया है, एक्सेप्ट मतलब क्या नहीं कर सकते। देखिए आप अपना नाम में मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं, father's name, mother's name, gender, date of birth, email address, mobile number and RRB, इसमें आप कुछ भी मॉडिफाई नहीं कर सकते। इसके अलावा जितने भी चीजें आप मॉडिफाई करना चाहते हैं वो सारा का सारा चीज आप यहाँ पे मॉडिफाई जो है कर सकते हैं। अब यहाँ आरआरबी का मतलब क्या कि आपने दूसरे जोन से फॉर्म फिल कर दिया था, आप चाह रहे तो जोन बदलना तो वो आप नहीं कर सकते, अपने नाम को भी नहीं बदल सकते, फादर्स नेम को नहीं बदल सकते हैं, मदर्स नेम, इसके अलावा gender, date of birth, email address, mobile number, ये सारे चीजों को आप मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं जितना मैंने यहाँ पे सिलेक्ट करके आपको दिखाया हुआ। इसके अलावा जो भी चीज आप एडिट करना चाहते हैं ना वो सारा का सारा चीज एडिट हो सकता है। तो चलिए आप जानते हैं कैसे आपको जो है करना है एडिट। अब यहाँ करते हैं I understand and agree पे क्लिक। लेकिन फ्रेंड्स वीडियो को कंटिन्यू करने से पहले बताना चाहूंगा, बहुत ही शानदार आपको जो है फ्री मॉक टेस्ट यहाँ पे जारी किया गया है OLIVEBOARD के द्वारा। जी हाँ दोस्तों, OLIVEBOARD जो है all India all India ranking के बेस पे आपको यहाँ पे जो है परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। और जिस तरह से एग्जैक्ट जो एग्जामिनेशन का आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस होगा वही आपको एक्सपीरियंस जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फ्री में। एवरी जो है वेडनेसडे एंड जो है थर्सडे आपको जो है फ्री मॉक टेस्ट यहाँ पे OLIVEBOARD के द्वारा जो है दिया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, RRB ALP 2024 वैकेंसी का जो है फ्री मॉक टेस्ट आप कैसे अटेम्प्ट करेंगे हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। देखिए ऑल इंडिया ये फ्री है, आप जहां से भी है वहां से आप इसे ऑनलाइन घर बैठे ही अटेम्प्ट कर सकते हैं। देखिए इसके कुछ कोर फीचर्स हैं, जैसे मान लीजिए आपको यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक भी शो करेगा कि पूरे ऑल इंडिया मान लीजिए अगर एक लाख बच्चे अटेम्प्ट देते हैं इस मॉक टेस्ट को, तो उसमें आपका रैंक कितना है ये आपको सबसे पहले पता चलेगा। दूसरा सबसे बात है कि एग्जैक्ट एग्जाम का एक्सपीरियंस आपको मिलेगा, टाइमिंग चलेगी बगल में। इसके अलावा आपको जो है परफॉर्मेंस भी यहाँ पे मिलेगा, एनालिटिक्स जिसको बोलते हैं, तो एआई पावर्ड परफॉर्मेंस एनालिसिस भी आपको यहाँ पे मिलेगा। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका जो है ये FREE Test रहने वाला है। आप एवरी हर वीकेंड वेडनेसडे एंड थर्सडे को जो है आप जो है all India free mock test OLIVEBOARD के द्वारा अटेम्प्ट कर सकते हैं। कैसे करना है फ्रेंड्स, देखिए मैंने आपको एक जो है लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, आप क्लिक करेंगे सीधे ये वाला जो है पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पे आपको आना है और यहाँ पे आपको देखिए एक ईमेल एड्रेस लिखना है, एक मोबाइल नंबर लिखना है, एक पासवर्ड आपको बना लेना है। जो पासवर्ड चाहे वो आप पासवर्ड यहाँ पे बना लीजिएगा, क्योंकि मान लीजिए आप इस वीक तो यहाँ पे क्रिएट कर लेंगे अकाउंट, तो अगले वीक लॉग इन करना होगा ना, तो सेम आप इसी जो है ईमेल और पासवर्ड से जो है लॉग इन करके अगले वीकेंड में भी आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अटेम्प्ट को दे सकते हैं। तो हर वीक आपका अटेम्प्ट ये होने वाला है, फ्री मॉक टेस्ट होने वाला है, तो आप यहाँ पे अटेम्प्ट करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे एक ईमेल एड्रेस, यहाँ मोबाइल नंबर और पासवर्ड कुछ भी एक दो तीन चार पांच छह सात या जो भी आपका पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो पासवर्ड आप बनाइएगा। और यहाँ देखिए स्टार्ट मॉक टेस्ट का ऑप्शन है, या यहाँ पे भी ऑप्शन है स्टार्ट मॉक टेस्ट, आप इस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमने जो है रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे इस प्रकार से जो है डायरेक्टली डैशबोर्ड आपका ओपन हो जाएगा। इस प्रकार से बैनर आएगा, आप इस बैनर को क्लोज करेंगे और यहाँ पे आप देखेंगे इस प्रकार से जो है आपका RRB ALP CBT one live test आपका यहाँ पे देखने को मिलेगा। आप क्या करेंगे, सीधे जो है Take Test पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप जैसे इस पे क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपका जो है ये स्टार्ट हो जाएगा। जिस तरह से आपके एग्जाम में होते हैं उसी तरह से सेम हूबहू आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा, जिसमें पचहत्तर क्वेश्चन पचहत्तर जो है आपके स्कोर करने हैं, एक सही उत्तर के लिए एक अंक दिया जाएगा। और यहाँ निगेटिव मार्किंग के बारे में भी जानकारी दिया है। आप यहाँ पे हिंदी में देखना चाहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में देखना चाहते हैं हिंदी, जो भी आप चूज करना चाहते हैं लैंग्वेज आप चूज करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे। आप देखेंगे यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन आ जाएगा, जो भी आप अटेम्प्ट यहाँ पे देना चाहते हैं दीजिए। और यहाँ पे आपको जो है टाइमिंग यहाँ पे दिखाना शुरू कर दिया। तो ये लाइव टेस्ट आपको जो इस प्रकार से क्या करना है, ज्वाइन करना है और जो भी आपको रिस्पॉन्स करना है रिस्पॉन्स करिए। उसके बाद से यहाँ पे आपको जो है सेव एंड नेक्स्ट करते चले जाइए और लास्ट में जब आपका टाइमिंग खत्म हो जाएगा तो आपका जो यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। और उसके बाद से तुरंत आपको जो यहाँ पे ऑल इंडिया रैंक भी शो करेगा, साथ ही साथ आपका जो भी एनालिसिस है वो भी यहाँ पे आपको शो करने वाला है। तो एवरी जो है वेडनेसडे और थर्सडे जो है आप फ्री एएलपी का जो है मॉक टेस्ट आप लाइव दे सकते हैं। तो लाइव मॉक का जो है आप बेनिफिट जरूर लीजिए। अब आइए जानते हैं कैसे आपको जो है करेक्शन करना है। तो हमने यहाँ तक आपको जानकारी बता दिया कि क्या क्या आप करेक्शन कर सकते हैं, क्या क्या करेक्शन नहीं कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे I understand and agree पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे तो इस प्रकार से आपका जो है पर्सनल जानकारी शो होगा। यहाँ पे आप marital religion, language of choice, ये सब आप जो है जो भी मॉडिफाई करना चाहते हैं मॉडिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको जो है कम्युनिकेशन डिटेल्स मॉडिफाई करने का आता है, कम्युनिटी, इसकी वजह से certificate number, issuing authority, issue और स्टेट, जो भी आप यहाँ पे मॉडिफाई करना चाहते हैं, इसमें आप जो भी चीज मॉडिफाई करना चाहते हैं आप मॉडिफाई कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स अगर आपने गलत अपलोड कर दिया तो उससे भी आप यहाँ पे दोबारा से अपलोड कर सकते हैं। ट्रेवल पास के बारे में यस नो में आप बता सकते हैं, तो एस सी एस टी को ट्रेवल पास यहाँ पे दिया जाता है। इसके से नियरेस्ट रेलवे स्टेशन, ये सब आप जो है डॉक्यूमेंट्स जो भी मॉडिफाई करना चाहते हैं आप मॉडिफाई यहाँ पे कर सकते हैं, जो भी एड्रेस वगैरह मॉडिफाई करना चाहते हैं। इसकी वजह से अगले स्टेप में आपका ये भी जो भी चीजें हैं जैसे कि ईबीसी वगैरह आप मॉडिफाई करना चाहते हैं या serving railway applicant yes no में, सेंट्रल एम्प्लॉयमेंट वगैरह जो भी जानकारी आप मॉडिफाई करना चाहते हैं अगले स्टेप में आप मॉडिफाई करने का ऑप्शन यहाँ पे दे रखा है, आप मॉडिफाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपने बैंक अकाउंट ही गलत डाल दिया है जिसमें आपका फिर रिफंड होगा, रिफंड वाला जो अकाउंट है, तो आप इसे भी आप मॉडिफाई कर सकते हैं। जो भी आप मॉडिफाई करना चाहते हैं वहाँ पे जानकारी को आप मिटा दीजिए और नया जो भी लिखना चाहते हैं लिख के सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। अगले स्टेप में अगर आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन कुछ भी मॉडिफाई करना है तो आप यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन को भी मॉडिफाई कर सकते हैं। देखिए एडिट करने का या डिलीट करने का ऑप्शन है। अगर मान लीजिए आपने पासिंग ईयर या आपने रोल नंबर गलत भर दिया या कुछ भी यहाँ पे गलती भर दी है तो आप यहाँ एडिट कर सकते हैं, या डिलीट का भी ऑप्शन है, डिलीट करके नया बिल्कुल फ्रेश आप जो जानकारी को यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन को भी एडिट करने का पूरा जो है प्रोसेस यहाँ पे दिया गया, आप जो भी एडिट करना चाहते हैं एडिट कर लीजिएगा। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं। अगले स्टेप में आपको यहाँ पे जो है फोटोग्राफ और सिग्नेचर भी यहाँ पे एडिट करने का मौका मिल जाता है। अगर आपने फोटोग्राफ गलत अपलोड कर दिया है, सिग्नेचर गलत अपलोड कर दिया है, तो आप यहाँ पे नया जो है फोटोग्राफ यहाँ से ब्राउज करके चूज करके अपलोड कर सकते हैं। तो जो भी आपको फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करना है आप दोबारा से यहाँ पे उसे सुधार कर सकते हैं। तो यहाँ पे सैंपल दिया हुआ है, आप सैंपल को भी क्लिक करके जरूर चेक कर लीजिएगा इस तरह से आपका फोटोग्राफ है कि नहीं है। तो आप इस तरह से जो है फोटोग्राफ को यहाँ पे इजीली अपलोड कर पाएंगे। अब अगले स्टेप में फ्रेंड्स आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे जो है exam trade for part B of CBT two, computer based test जो होगा दूसरा वाला, उसका पार्ट बी का जो एग्जाम होता है उसका आप ट्रेड अगर गलती से मतलब गलत चूज कर लिए हैं तो आप उसे भी सुधार कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सुधार करने का मौका मिल रहा है, तो इसे भी आप सुधार कर लीजिएगा। इसके बाद आप नीचे जो है डिक्लेयर करके सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको जो है प्रीव्यू पेज जनरेट होगा। आप यहाँ पे प्रीव्यू पेज को देखेंगे, सही से मिलाएंगे, अगर कोई भी गलती है तो आप दोबारा एडिट करने का मौका यहाँ पे एडिट करिएगा, नहीं गलती है तो जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे, आपके जो है मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, ओटीपी को वेरीफाई करेंगे, उसके बाद से आपका यहाँ पे जो है करेक्शन वाला फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। ओटीपी वेरीफाई करते हैं फ्रेंड्स, अब आपको अगले स्टेप में लेकर जाएगा एप्लीकेशन फी जमा करने के लिए। तो अब आपको जो है ढाई सौ रुपए का जो एप्लीकेशन फी लग रहा है, मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन फी, वो आपको जमा करना होगा, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ लिखा हुआ है कि final submission of online application happens only after payment of examination fee, मतलब जब तक आप एप्लीकेशन फी जमा नहीं करेंगे तब तक मॉडिफिकेशन जो है सबमिट नहीं होगा और वो जो है सुधार नहीं होगा। तो आपको लास्ट में जो ढाई सौ रुपए का एप्लीकेशन फी जमा करना है, जो कि नॉन रिफंडेबल होगा, उसके बाद आपको जो है फाइनल प्रिंट आउट निकाल के रख लेनी है अपने हार्ड कॉपी को। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमने बात किया कि किस प्रकार से आपको जो है मॉडिफिकेशन करना है। आपके मन में कोई भी डाउट से कमेंट है कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।